Hello students, Margdarshan for Commerce में आपका स्वागत है। आज मैं आपको BRS से वो बताऊंगा जो आप कभी किसी भी बुक में ढूंढिएगा, कहीं भी ढूंढिएगा, आपको एकदम नहीं मिलेगा, ठीक है। और ये वो टॉपिक ऐसा है जिसमें स्टूडेंट लोग एकदम बवाल लेवल का कंफ्यूज हो जाता है। और वो क्या है कि अंडर कास्टिंग और ओवर कास्टिंग आपका क्रेडिट या डेबिट साइड में कैशबुक या पासबुक का आखिर BRS में प्लस minus होता क्यों है, ठीक है। तो इसलिए इस पर्टिकुलर वीडियो को तो एकदम दबा के लाइक कीजिए और अपना दोस्त सबको शेयर कीजिए, खुद भी अपना कन्फ्यूजन क्लियर कीजिए और अपना दोस्तों का भी जो डाउट्स है उसको भी क्लियर करने में हेल्प कीजिए, ठीक है। अब इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि wrong amount debit in cashbook या पासबुक में जब हो जाए तो प्लस minus क्यों होता है BRS में। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है वो बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये चारों जो है एक ही टेक्निक से बनेगा, तो चारों को एक्सप्लेन करने का कोई मतलब बनता नहीं है। हम आपका एक ही को कर देंगे, बाकी आप सबको कर लीजिएगा, उसी टेक्निक से बन जाएगा। और सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन किस में होता है इस चार केस में? सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है इस केस में कि अंडर कास्टिंग क्रेडिट साइड या payment side of cashbook में minus क्यों होता है। सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन इसी में होता है, तो हम आपको इसी को सॉल्व करके दिखाते हैं, बाकी सब भी उसी टेक्निक से बन जाएगा। देखिए ये हम लोग का कैशबुक का साइड है, ठीक है, और ये हम लोग का पासबुक का साइड, ठीक है। अब इस कैशबुक का ये आपका डेबिट साइड और ये आपका क्रेडिट साइड, और ये कैशबुक आपका डेबिट क्रेडिट साइड और ये आपका पासबुक का डेबिट साइड और ये आपका क्रेडिट साइड, ठीक है। अब बिगिनिंग ऑफ the month में हम लोग कैशबुक का बैंक कॉलम में बैलेंस लेके चलते हैं। तो भाई कैशबुक में तो डेबिट साइड में वो बैलेंस रहेगा एक हज़ार रुपया, और यही बैलेंस हम लोग का पासबुक में किधर दिखता है, यही बैलेंस हम लोग का पासबुक में क्रेडिट साइड में दिखता है, दिखता है ना। अब, अब देखिए, अब हम लोग गलती करते हैं, यानी कि जो इसमें लिखा हुआ है अंडर कास्टिंग करना है ना, अंडर कास्टिंग कौन सा credit side of cash book में करना है, ठीक है। तो देखिए अब आपको जो था ना, आप जो हैं चेक काट के आपको देना जो दिए हैं अपना किसी, किसी भी डेटर को, या सॉरी डेटर नहीं मतलब अपना क्रेडिटर को, वो कितना का चेक काट के दिए हैं, वो आप चेक काट के दिए हैं दो सौ का, ठीक है। आप चेक जो है काट के दे दिए दो सौ का, और अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स में यानी कि कैश, कैश बुक में जो है उसमें क्या, क्या कर दिए, उसमें आप एंट्री पास कर दिए सिर्फ सौ रुपये का, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब ये, ये जिसको आप चेक काट करके दिए हैं जिस सेलर को, वो तो भाई जब अपना बैंक में आपको जब वो जब लेके जाएगा तो आपका जो बैंक वाला है वो आपका अकाउंट से दो सौ रुपये minus कर देगा, डेबिट कर देगा ना। लेकिन आप अपना अकाउंट में कितना minus कर लिए हैं, आप अपना अकाउंट में मात्र सौ रुपये minus कर लिए हैं। अब देखिए इसका इफेक्ट क्या होगा। अब, अब इन सबको हम लोग टोटलिंग करते हैं, ठीक है। मान लीजिए एंड ऑफ the month में इन सबको हम टोटलिंग करेंगे तो आपका डेबिट साइड में इधर कितना आएगा एक हज़ार, आपका क्रेडिट साइड में आएगा इसका एक सौ, इसका डेबिट साइड में आएगा दो सौ और इसका क्रेडिट साइड में आएगा एक सौ। तो ये जो बोलता है आपका कि अंडर कास्टिंग क्रेडिट साइड और payment side of cash book, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि देखिए होना कितना चाहिए था एक्चुअल में, एक्चुअल में जो आप चेक काट के दिए कितना 200, लेकिन आपका कैश बुक का क्रेडिट साइड और पेमेंट साइड कितना दिखा रहा है, सिर्फ 100 दिखा रहा है, यानी कि अंडरकास्ट हुआ ना, ये प्रॉब्लम आपका अंडरकास्टिंग का चला गया। अब इसको हम लोग को BRS में ठीक करना है, तो सबसे पहले ठीक करने के लिए भाई इन दोनों का नेट इफेक्ट निकालना पड़ता है, ठीक है। यानी कि आपका कैश बुक में एक्चुअल बैलेंस कितना है 900, नौ, एक हज़ार में 100 minus हो गया तो 900 बचा आपका कैश बुक में पैसा, लेकिन आपका पासबुक में कितना बचा, पासबुक में भी 900 बचा क्या? नहीं भाई, पासबुक वाला गलती थोड़ी ना किया है, बैंक वाला आपका अकाउंट जब पैसा minus करेगा तो, तो आपका पूरा 200 रुपया minus कर देगा, क्योंकि जो आप चेक काट के दिए हैं वो आप 200 का चेक काट के दिए हैं तो आपके तो यहाँ पर 800 दिखाएगा, दिखाएगा कि नहीं। अब BRS में कैश जब ये जब आपको जो बता रहे हैं वो क्या बता रहे हैं, ये, ये जितना भी आप देख रहे हैं, या हम आपको पहले ही बोले हैं कि आपका जब balance as per cash book दिया हो तब ऐसा प्लस minus करते हैं, अगर बैलेंस एज पर पासबुक दिया हो तब ये उल्टा हो जाएगा। तो यहाँ पर जब balance as per cash book लेके बना रहे हैं तो इसका मतलब क्या होता है, balance as per cash book लेने का मतलब होता है कि ये 900 और ये 800, ठीक। अब balance as per cash book बोलने का मतलब होता है कि ये कैश बुक का बैलेंस को हम लोग पासबुक से मैच कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये 900 है और यहाँ पर 800 है, तो जब इसको करेक्ट करने जाइएगा, BRS बनाने जाइएगा, तो बताइए तो ऐसा क्या कीजिएगा कि ये 900 800 में तब्दील हो जाए। ऑब्वियस है भाई, minus कर देंगे, 100 minus कर देंगे, यहाँ से 100 minus करेंगे तो देखिए ये 800 हो जाएगा और ये बैलेंस और ये बैलेंस मैच कर जाएगा, ठीक है। बैलेंस पर कैश बुक से लेने का मतलब ये होता है कि हम लोग कैश बुक का बैलेंस को पासबुक से मैच कराते हैं। तो इस 900 को 800 लेके आए तो क्या किए, ये minus किए, देखिए यहाँ आप minus किए और ये देखिए ये आपका under casting of credit side of payment side of cash book में क्या कर रहे हैं, देखिए minus कर रहे हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब, अब जरा इसको भी देख लीजिए कि wrong amount debit in cash book में हम लोग इसको minus क्यों करते हैं, ठीक है। देखिए पहले तो समझिए कि दोनों डिफरेंस क्या है। देखिए यहाँ पर जो था ना, ये जो अंडर कास्टिंग ओवर कास्टिंग है, ये आपका साइड को कंसीडर करता है कि क्रेडिट साइड को और डेबिट साइड को, ये उसमें कंसीडर कर रहा है आपका साइड को। लेकिन ये, ये जो रॉन्ग अमाउंट देखिए, ये जो अब डेबिट और क्रेडिट हो रहा है आपका कैश बुक में चाहे पासबुक में, ये सिंपली बस इतना ही बोल रहा है कि आपका कैश बुक, आपका कैश बुक या तो आपका पासबुक में पैसा या तो आ रहा है तो पैसा जा रहा है, या तो पैसा उसमें आप डिपॉजिट कर रहे हैं या तो विड्रॉ कर रहे हैं। लेकिन ये आपका वैसा नहीं बोलता है, ये आपका साइड को कंसीडर कर ले रहा है, साइड को। इसमें वो ऐसा नहीं बोलता कि पासबुक या कैशबुक में पैसा आया जा रहा है, वो उसका साइड को कंसीडर कर रहा है। इस कारण से जब आपको ये समझाएं हम आपको, इसलिए इसका चार कॉलम बनाना पड़ा हमको, डेबिट साइड और क्रेडिट साइड। देखिए इसका दो कॉलम और इसका, इसका दो कॉलम। लेकिन इस केस में, इस केस में, इस केस का बात कीजिएगा, आपका ये जो है इसमें केवल डेबिट और क्रेडिट लिया है, वो आपका साइड कंसिडर नहीं किया है, तो इसलिए इसको आप दो कॉलम लेके ही बनाइएगा तो आराम से बन जाएगा। क्योंकि यहाँ तो सिर्फ प-, मतलब क्या दे रहा है कि पैसा विड्रॉ हो रहा है और पैसा डिपॉजिट हो रहा है। तो क्या मतलब कैसे है, तो जैसे कि ये कैश बुक है और ये आपका पासबुक, ठीक है।
अब मान लीजिए बिगिनिंग ऑफ द मंथ में इसमें भी एक हज़ार रुपये बैलेंस था और इसमें भी एक हज़ार रुपये बैलेंस था। अब इसी केस को कंसिडर करें जहाँ रॉन्ग अमाउंट डेबिट हो गया हम लोग कैश बुक में, यानी कि कैश बुक में ज़्यादा पैसा शो कर रहा है किसी कारण से, तो ये शो कर दिया, ठीक है। अब इसको एंड ऑफ द मंथ में लेके जाइएगा तो आपको कितना दिखाएगा, ये ग्यारह सौ और ये आपका दिखाएगा एक हज़ार दिखाएगा ना। अब इसको भाई BRS बनाने जाइएगा, अब BRS बनाना चाहिएगा तो बैलेंस पर कैश बुक लेके समझा रहे हैं, तो ये बैलेंस से मैच कराइएगा। तो जब यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इस एक हज़ार एक सौ को एक हज़ार बनाने के लिए सौ minus कर देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए एक हज़ार हो गया। तो यहाँ आप क्या किए, यहाँ देखिए minus किए और यहाँ पर देखिए minus है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह का और भी कॉन्सेप्ट को जानने के लिए और, और भी किसी भी टॉपिक पे आपको अपना डाउट क्लियर या अच्छा से कॉन्सेप्ट को जानना है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को तो लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर अपने दोस्तों को जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
मोटिवेट करने और हौसला बढ़ाने के लिए कृपया करके वीडियो को लाइक और चैनल को इस तरह सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल भी इस तरह से आप लोग दबा दें ताकि आपको आने वाला अपडेट्स मिलता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।